Example 5 को सोल्व करते हैं। Example 5 के अंदर हम यहाँ पे कुछ सब्स्टिट्यूशन करेंगे। तो देखो हम सब्स्टिट्यूशन किस तरह से करेंगे। यहाँ पे y है तो y को मैं u मानूंगा, तो ये dy upon d dy equal to d u हो जाएगा। फिर मैं मानूंगा x y को v, ये जो x और y था इसको मैंने v मान लिया, तो यहाँ पे हम इसका अवकलन करेंगे x के सापेक्ष। तो इसका x के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो आएगा ये, यहाँ पे क्योंकि ये अवकलन आ चुका है x के सापेक्ष। यहाँ पे p मैंने लिख दिया क्योंकि यहाँ पे dy upon D x बना था, तो dy upon D x को मैंने डायरेक्ट मैं यहाँ पे करके बताता हूँ। यहाँ पे आया था y plus x dy upon d x equal to d v upon d x था। इस तरह से हुआ था इसका अवकलन। तो यहाँ पे dy upon D x को मैंने p लिख दिया यहाँ पे इस तरह से, और d v upon d x को मैंने दो पार्ट में प्राप्त कर लिया, d v upon d u और d u upon d x. तो ये देखो ये सेम ही है, यहाँ पे यू से you cancel हो जाएगा तो ये वापस d v upon d x बन जाएगा। तो मैंने यहाँ पे इसको दो पार्ट में क्यों तोड़ा है, क्योंकि मुझे चाहिए p का मान, p का मान चाहिए x और y और q के रूप में। तो यहाँ पे देखो x और y और p तो है, और मुझे चाहिए था q, और q हम मानते, जो हम मानते हैं यहाँ पे d v upon d u, उसको हम q मानते हैं। तो यहाँ पे ये q बनाने के लिए मैंने इसको इस तरह से लिखा है। तो मैं आगे इसको इस तरह से लिख सकता हूँ कि ये जो ये जो फंक्शन था इसको तो मैंने लिख दिया q, क्योंकि d v upon d u को हम q लिखते हैं, और यहाँ पे d u upon d x, तो यहाँ पे u देखो डी यू तो क्या होता है डी वाई के बराबर होता है, तो यहाँ पे ये d y upon d x ही लिखा हुआ है, और d y upon d x को तो हम पी लिखते हैं। मैंने यहाँ पे बताया भी है कि d u upon d x क्या है, d y upon d x के बराबर ही है, और ये तो होता है पी, तो इसलिए यहाँ पे लिख दिया मैंने पी। और d v upon d u इसको हम क्यों मानते हैं, ये होता नहीं है, ये अपने अपनी इच्छा से हम मानते हैं। तो यहाँ पे हो गया इस तरह से ये। अब यहाँ से मैं p प्राप्त कर सकता हूँ, तो मैं इस समीकरण को इस तरह से लिख सकता हूँ, p की वैल्यू मिली है मैं यहाँ पे y upon q minus x. ये जो p का मान है ये हम पर्सन में रखेंगे, यहाँ पर जहाँ जहाँ p है वहाँ वहाँ हम p का मान रखेंगे, तो ये इक्वेशन बनेगी इस तरह से। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर ये बटे हुए में आ रहा है x का पद और q, तो मैं यहाँ पे q minus x से इसको गुणा करना चाहूँगा ताकि ये यहाँ से हट जाए। तो यहाँ पे पावर टू है तो मुझे इसकी पावर टू से गुणा करना पड़ेगा, मुझे इसे गुणा करना पड़ेगा q minus x की पावर टू से इसको गुणा करूँगा तब इसको सोल्व किया जा सकता है। तो मैं इसको गुणा कर देता हूँ। तो जैसे मैं इसको गुणा करूँगा, एक तो यहाँ पे ये हट जाएगा क्योंकि पावर टू से गुणा कर रहे हैं और पावर टू का ही है यहाँ पे, तो ये हट जाएगा। यहाँ पे एक बार तो ये हट जाएगा, घात कैंसिल हो जाएगी, और एक बार एक्स्ट्रा है क्योंकि पावर टू से गुणा कर रहे हैं तो यहाँ पे गुणा हो जाएगा। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पे है क्यू माइनस एक्स, यहाँ पे भी है क्यू माइनस एक्स। तो यहाँ पे सबसे पहले तो ये गुणा करके इसको पूरे को गुणा करके लिख लेते हैं। तो पूरे को गुणा करेंगे तो हमें ये इक्वेशन मिलेगी यहाँ पे। अब देखो जो सेम कलर का वो एक दूसरे को कैंसिल करेगा। यहाँ पे यहाँ पे ये देखो टू क्यू एक्स है तो ये माइनस में टू क्यू एक्स है, ये माइनस एक्स एक्स स्क्वायर है और दो बार माइनस में तो ये दो बार प्लस का है एक्स और ये भी एक्स एक्स स्क्वायर, ये दोनों कैंसिल करेंगे एक दूसरे को, तो हमें शेष पद बचेंगे ये यहाँ पे। अब यहाँ पर देखो जो हमने माना था वो वहाँ पे लिखेंगे। यहाँ पे देखो एक्स वाई को मैंने v माना था तो यहाँ पे हम v लिख देंगे, और y को हमने u माना था तो मैं यहाँ पे y को u लिख दूंगा। तो मैं इस समीकरण को इस तरह से लिख सकता हूँ। पहले मैं एक बार यहाँ पे लिख देता हूँ q u minus v plus q x square equal to zero. तो यहाँ पे हमने y और एक्स वाई का मान रख दिया तो ये इक्वेशन आई थी। अब हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं y equal to q u plus q x square. अब ये देखो ये तो क्लोरेट रूप का इक्वेशन बन चुका है। तो क्लोरेट रूप का इक्वेशन बन गया तो जहाँ जहाँ क्यू है वहाँ वहाँ मैं सी लिख सकता हूँ। तो यहाँ पे हम जहाँ जहाँ क्यू है वहाँ वहाँ हम सी लिख देंगे तो ये आ जाएगा इसका आंसर। अब यहाँ पे वी और यू तो है नहीं, तो इसका मान रखना पड़ेगा एक्स और वाई के पदों में, तो यहाँ से हम मान रख देंगे। जहाँ v है वहाँ पे हम एक्स वाई लिख देंगे, जहाँ u है वहाँ पर हम y लिख देंगे। तो हम वहाँ मान लिखेंगे तो x y equal to y c plus c x square, ये हो जाएगा एग्जाम्पल नंबर पाँच का आंसर। अब मैं यहाँ पे बता देता हूँ कि ये जो इक्वेशन है ये क्लोरेट रूप की इक्वेशन क्यों है। तो हम क्लोरेट में पढ़ते हैं y equal to p x plus function of p, और यहाँ पे जो p होता है वो होता है d y upon d x. अब देखो यहाँ पे जो d y upon d x है तो ऊपर यहाँ पे y है तो y के बराबर में ये पर्सन लिखा होना चाहिए, और ये जो एक्स है उसके साथ में ये p गुणा होकर यहाँ पे होना चाहिए, और आगे जो फंक्शन होना चाहिए वो p का ही फंक्शन होना चाहिए। यहाँ पे भी बिल्कुल ऐसा ही बना हुआ है, यहाँ पे v plus q u plus q x square लिखा हुआ है। तो यहाँ पे देखो यहाँ पे q क्या है, q है यहाँ पे d v upon d u. तो यहाँ पे देखो जो ऊपर है उसी के बराबर में है, और जो यहाँ पे q है और ये u है तो इसी का गुणनफल यहाँ पे, और ये जो आगे फंक्शन होना चाहिए वो q का ही फंक्शन है, इसलिए ये भी एक क्लोरेट रूप की इक्वेशन है।